नमस्ति दोस्तो आज मैं काजू पनेर की सबजी बनाऊंगी यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है यह सबजी और यह मैं सबजी होटल स्टाइल में बनाऊंगी तो आप मेरा वीडियो पूरा देखे जिसे आपको पता चल सके कि कैसे बनाई हैं यह सबजी मैंने तो इसक पढ़ाई के अंदर मैं ओयल डाल दूंगी एक चम्मच अब मैं इसके अंदर यह आधी कटोड़ी काजू है इसको मैंने बीच में से कट कर लिया है तो इसको हम डाल देंगे फ्राय होने के लिए हम अच्छी तरह से इसको गोल्डन ब्राउन हो तब तक हम इसे फ्राय कर ल साल दुलशार के टार आलेंगे इसलिए हमें अच्छे से यहाँ ही काजू को पका लेना है है तो यह गोल्डन हो जाए तब तक हम अच्छे से इसको पका लिए और आपको यह काजू डाल के ऐसी चलाते रहना है कूंकि काजू जल्दी ही ङलाते हैं और ब्राउन भी होने लगते हैं जल्दी से और यह स्टेप आप गेस देरे रखके करो हाई फ्लेम पे मत करो क्योंकि उससे काजी जल्दी ही जल जाएंगे आपके अब मैं उसी ही कठाई में यह मैंने एक प्यास कट कटके रखा था वो में डाल दूंगी और इसे मैं चाल लूँगी इस तरह से अब मैं इसके अंदर टमाटर डाल दूंगी मैंने इसके अंदर लसन और अद्रक डाल दिया है ये मैंने गरम पानी ले लिया है और गरम पानी के ही अंदर में पनीड डालती हूँ इसी तरह से जिससे की पनीड बहुती सोफ्ट रहता है और आप इसकी जगपे आप पनीड को फ्राइ भी कर सकते हो और आप फ्राइग करके भी घरम पानी में डाल सकते हों अब मैं ये काजु डाल रही हूं इसके अंदर इसमें भी मैंने एक मुट्टी काजु डाल दिया था और ये मैं नमक डाल रही हूं एक चमच और इसे चला लेंगे हम इसको हमें अच्छी तरह से पका लेना है क्योंकि ये अच्छी तरह से पकता है तो सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है तो अब यहां पे अच्छी तरह से टमाटर और प्यास को पका लो जिससे की आपकी सब्जी बहुत ही अच्छी बनके कि हमें बार बार चलाते भी रहना है जिसे क्या है कि जल्पी न चाहे इस तरह से और यह हमारी बन के तयार यह अब मिक्स की ग्रेवी बना लेंगे यह मैंने मिक्सी में ग्रेवी बना ली है इसकी आप देख सकते हों अब हम वही मैंने कड़ाई ली है इसमें फ्लेवर रहता है इसलिए मैं वही सेम वाली ही कड़ाई लेती हूँ इसके अंदर मैंने एक चम्मच ओयल डाला है और एक चम्मच में गी डाल दूँगी इससे बढ़िया टेस्ट आता है आप बटर और ओयल में भी बना सकते हों और गी डाल सकते हों यहाँ पर ही हम लाल मिर्ची पावडर डाल देंगे और इस तरह से मेक्स कर देंगे और मिर्ची हमारी जले नहीं इस बात का ध्यान रखें और तुरंत ही हम ग्रेवी डाल देंगे इसमें मिर्ची डालने से क्या होता है ओयल में यह सबजी का कलर बहुत ही अच्छा आता है इसलिए और टेस्ट भी अच्छा लगता है इसलिए उसमें आप मिर्ची डालोगे तो बहुत ही अच्छी लगती है आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कल लग रहा है अब मैं इसके अंदर आधी किलास पानी डाल दूँगी और इसे हम मिक्स कर लेंगे अब मैं एक चमच दनिया पाउडर डालूँगी आती चमच हल्दी और एक चमच गर्म मसाला डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे अब हम इसके अंदर काजू डाल देंगे और कसूरी मिथी डाल देंगे कसूरी मिथी इस तरह से हाथों से मसल के डालो इस तरह से डाल के मिक्स कर लेंगे अब मैं उपर से एक चमच घी डाल रहे हूं अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे यह बनके तयार है आप देख सकते हो अब हम इसके अंदर पनिर लाश्ट में डालेंगे क्योंकि मेरा पनिर बहुत ही सॉफ्ट होता है इसलिए मैं लाश्ट में डालती हूं गरम पानी में डालते है न इसलिए और अब हम थोड़ा दीरे-दीरे करके इस तरह से चला लेंगे ज्यादा नहीं इस तरह से करना है क्योंकि क्या होगा पनिर तूट जाएगा सब जीपन के तयार अब हमें उपर से धनिया डाल दोंगी और ओयल भी निकलने लगा है आप देख सकते हों अब हम सबजी को सव कर लेंगे सबजी मैंने सव कर लिया है ये रोती के साथ पराठे के साथ नान के साथ और पूरी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है और जीरा रास चावल के साथ भी बढ़िया लगती है और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा था है आप जरूर एक बार बनाए और आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करते हैं आप मेरे वीडियो को जरूर सब्सक्राइब करें